दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। जैसा कि हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि बीपीएससी अब अपना रिजल्ट अक्टूबर में जारी करेगा, मिड अक्टूबर में जारी करने की बात कही गई है। उसके बाद यहाँ पर बीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर कुछ ही समय पहले 15 सितंबर को एक एक नोटिस जारी किया गया है। आइए देखते हैं इस नोटिस में क्या कहा जा रहा है। वन टू फाइव के कैंडिडेट के लिए यहाँ पर एक नोटिस है, एडवर्टीजमेंट नंबर छब्बीस बटे दो हज़ार तेईस। इसको डाउनलोड करते हैं और देखते हैं इस नोटिस में क्या कहा जा रहा है। ऐसी ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे पंद्रह नौ दो हज़ार तेईस, ठीक है, सिग्नेचर और क्या है इस अपडेट में आवश्यक सूचना, विज्ञापन संख्या इतना, विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के वर्ग एक से पाँच में सम्मिलित अभ्यर्थियों के अपलोड किए गए दस्तावेज यदि त्रुटिपूर्ण या अपठनीय है, मतलब आपने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया है, आधार कार्ड वगैरह कुछ भी आपने अपलोड किया है, टेंथ ट्वेल्थ, अगर उसको आप अपडेट करा चुके हैं या गलती से, मतलब कई लोगों के द्वारा शिकायत की गई थी कि साइबर कैफ़े से उन्होंने फॉर्म भराया था तो गलती से कुछ गलत अपलोड हो गया है, क्योंकि अभी कुछ ही दिन पहले बीपीएससी ने अपने डॉक्यूमेंट चेक करने का मौका दिया था कि आप देख सकते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है। अब ये कहा जा रहा है सही दस्तावेजों को पुनः 21 से 25 तारीख तक, 21 नौ 2023 से 25 नौ 2023 तक। देखिए कुछ लोगों, देखिए कोई भी चीज़ होती है तो इसका सकारात्मक पहलू होता है और नकारात्मक होता है। यहाँ पर अगर आप सोच रहे हैं कि ये गलत तरीका है, कुछ भी है, तो देखिए ये साफ सुथरा काम किया जा रहा है ताकि चयन होने के बाद या रिजल्ट आने के बाद किसी को किसी प्रकार की समस्या ना हो, पहले ही सारी समस्याओं को ख़त्म कर देना चाहते हैं। इस वजह से लगातार अभ्यर्थियों के पक्ष में ये आयोग काम कर रहा है। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि 21 से 25 नौ 2023 तक अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए बीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के त्रुटि रहित एवं पठनीय प्रति अपलोड कर सकते हैं। अपलोड किए जाने वाले दस्तावेज की छाया प्रति 100 के बी तक का होना चाहिए और अपलोड किए जाने वाले दस्तावेज के छाया प्रति अगर किसी की आप फोटोकॉपी अपलोड कर रहे हैं तो यहाँ पर कहा जा रहा है राजपत्रित यानी गजेटेड ऑफिसर के द्वारा अटेस्टेड होना चाहिए। साथ ही अपलोड करते समय राजपत्रित पदाधिकारी का नाम, पदनाम, पदस्थापन का स्थान एवं संपर्क संख्या पोर्टल पर अंकित करना सुनिश्चित करेंगे। सही दस्तावेज अपलोड करने का यह अंतिम अवसर है। यहाँ पर एक, यहाँ पर बहुत सारे बच्चों का डाउट आएगा, क्या सबको ये काम करना है? तो यहाँ पर आप ध्यान से पढ़िएगा क्या कहा जा रहा है।
अगर त्रुटिपूर्ण है, अपठनीय है, सबसे पहले आपने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं उनको आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जा कर के देख लीजिए, लॉगिन करिएगा, वहाँ पर दिखेंगे। अगर आपको लगता है कहीं पर भी कोई मिस्टेक हुई है तो आपको चेंज करना है, वरना ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अगर आप किसी भी रिज़ल्ट की फ़ोटोकॉपी वगैरह लगा रहे हैं, ठीक है, जो अगर आपका ओरिजिनल नहीं आया था, अगर आपने फ़ोटोकॉपी लगाया है, कॉलेज से प्रमाणित करके लगाया है, उस संबंध में आप इसको राजपत्रित पदाधिकारी के द्वारा अटेस्टेड कराना जरूरी है। आइए दिखाते हैं आपको किस तरीके से आप अपने अपलोडेड डॉक्यूमेंट को चेक कर सकते हैं। देखिए, ऑफिशियल वेबसाइट में जहां से आपने फॉर्म भरा था बीपीएससी ऑनलाइन एप्लीकेशन, यहीं पर आपको अपनी डिटेल फिल करनी है। ठीक है, आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड फिल करना है और जब आप ये डिटेल फिल कर लेंगे तो आपके समक्ष कुछ इस तरीके से डिटेल दिखेगी और यहाँ से आप अपनी डिटेल्स को चेक कर पाएंगे कि कौन-कौन से आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे, उनको आप डाउनलोड करके भी चेक कर पाएंगे। इस वीडियो में इतना ही। ऐसी महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ हमने कट ऑफ पर वीडियो बना रखा है, डॉक्यूमेंट क्या-क्या चाहिए उस पर वीडियो बना रखा है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, यहीं से आप क्लिक करके देख सकते हैं। सैलरी क्या रहने वाली है आपकी वन टू ट्वेल्थ यानी कक्षा एक से लगा करके बारह तक जो शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया चल रही है और छः से आठ की जो वैकेंसी आएगी बहुत जल्द, शिक्षकों की क्या सैलरी रहती है बिहार में, उसकी भी जानकारी इस वीडियो में देखने को मिलेगी। यहीं पर वो वीडियो बन करके आ रहा है, क्लिक करके देखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ।